प्रिय मित्रों, आज जो मैं आपको केस बताने वाला हूँ वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। नौ बारह दो हज़ार को R S Nag metropolitan magistrate Patiala house courts Delhi ने एक आदेश पास किया कि एक पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन और एमएलसी नंबर जो राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में दाखिल हुआ था बारह चार दो हज़ार को और उसका ऑपरेशन हुआ था तेरह चार को और जिसकी डेथ हो गई थी और चौदह चार को जिसका पोस्टमार्टम हुआ, उस व्यक्ति के पोस्टमार्टम पर टेट्रागोज पीसेस पोस्टमार्टम में डॉक्टरों को मिले हैं। पाँच टेट्रागोज पीसेस डॉक्टर्स को पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन में मिले हैं और साथ में एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक शीट भी मिली है। ये डॉक्टरों ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जिन्होंने पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन किया था उसको स्पेसिफिकली मेंशन किया था और जब ये मजिस्ट्रेट के पास, मजिस्ट्रेट साहब के पास में ये केस पहुंचा आगे के एक्शन के लिए, तो उन्होंने इस स्पेसिफिक मेंशन को संज्ञान में लिया और संज्ञान लेने के बाद में उन्होंने यह लेटर मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट को लिखा, राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल के, जहाँ पे यह व्यक्ति भर्ती था और जहाँ पे उनका ऑपरेशन हुआ था, उनको ये लिखा। अब ये मटेरियल उनकी बॉडी में कैसे आया, क्यों इसकी प्रेजेंस है, इसके लिए उन्होंने मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट को लिखा कि एक बोर्ड बनाया जाए और वो बोर्ड ये देखे जो डिफरेंट डॉक्टर्स का हो, from different hospitals, different doctors का फ्रॉम डिफरेंट हॉस्पिटल्स, और वो इसको देखे और एसर्टन करे कॉज ऑफ डेथ। कहने का कहीं उनका तात्पर्य यही था कि भाई ये डेथ जो हुई है इसमें कहीं डॉक्टर्स की मेडिकल NEGLIGENCE तो नहीं है, और वो इसलिए उनके दिमाग में ये प्रश्न आया होगा कि क्योंकि डॉक्टरों ने इसको स्पेसिफिकली उसमें मेंशन किया था पोस्टमार्टम रिपोर्ट में। तो नेचुरली जब केस मजिस्ट्रेट के, मजिस्ट्रेट साहब के पास में जाता है तो सबसे पहले वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट पढ़ेंगे, देखेंगे। और जब देखेंगे तो नेचुरली जब अलग से आपने कोई चीज़ ऐसे हाईलाइट करके लिखी है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो ड्यूली अटेस्टेड है हेड ऑफ डिपार्टमेंट से भी, तो एक NEGLIGENCE का या एक कॉज ऑफ डेथ के लिए थोड़ा कंफ्यूज होने का साधारणतया किसी भी व्यक्ति के मन में वो आएगा, प्रश्न आएगा। तो लेजिटिमेटली उन्होंने ये प्रश्न उठाते हुए कि इसका एक मेडिकल बोर्ड बनाया जाए कि कहीं राम मनोहर लोहिया के ही डॉक्टर हों तो बायस हो जाएँगे, अपना ओपिनियन देंगे, या जहाँ पे पोस्टमार्टम हुआ लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के वहाँ के डॉक्टर्स हों तो नेचुरली वो भी बायस ओपिनियन अपना दे सकते हैं। तो इसलिए डिफरेंट हॉस्पिटलों का दूसरे हॉस्पिटलों से लेकर के डॉक्टर्स और उनका बोर्ड बनाया जाए और जो सही भी होता है, ऐसा आदेश उन्होंने superintendent of Ram Manohar Lohia hospital को दिया। जब उन्होंने सुप्रिंटेंडेंट को दिया, सुपरिटेंडेंट जो है, जो राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है, वो आता है director general of health services के नीचे। तो नेचुरली उनको इन्फॉर्म करना पड़ता है उनको, तो उन्होंने उनको इन्फॉर्म किया। वो क्योंकि मेरे को जानते थे इसलिए इंटर्न उन्होंने मेरे से बात की शाम को घर पे कि भाई इस तरह फ़ोन पे कि इस तरह से एक केस है, मजिस्ट्रेट साहब ने कुछ नोट किया है और उसमें एक डिफरेंट तरह से डॉक्टरों का बोर्ड बनाना चाहिए, ऐसा उन्होंने कहा है। तो ये कैस किस तरह से बोर्ड बनाया जाए, मेरे से इतना ही उन्होंने पूछा कि ये बोर्ड नेचुरली, क्योंकि हम लोग तो शुरू से बोर्ड और अदर बोर्ड बनाना दिल्ली में शुरू ही हम लोगों ने किया, तो नेचुरली सी वो उन्होंने इंक्विजिटिवनेस से कि किस तरह से बनाना चाहिए। मैंने कहा देखिए बोर्ड बनाने के लिए जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो रिक्वेस्ट करेगी, और अगर मजिस्ट्रेट साहब ने लिखा है तो आप मजिस्ट्रेट से भी बनवा सकते हैं, that will be better. आप उनको लिख करके भेज दीजिएगा, उनका अप्रूवल ले लीजिएगा और फिर उस बोर्ड में बना दीजिएगा। तो खैर उन्होंने मेरी कंसेंट लेनी चाहिए कि अगर आपको डाला जाए बोर्ड में तो आपको एक्सेप्टेबल है। मैंने कहा मुझे एक्सेप्टेबल है, अगर बनाएँगे तो आ जाऊंगा, मैंने तो देखा नहीं है केस, तो कोई दिक्कत नहीं है। बट डिफरेंट हॉस्पिटल का मतलब यह है कि आप अपने हॉस्पिटल को छोड़ के और यहाँ पे पोस्टमार्टम हुआ है वहाँ को छोड़ के दूसरे हॉस्पिटल के डॉक्टर्स को लगा दीजिए। जब स्पेसिफिकली उन्होंने कहा तो डिफरेंट का मतलब यही हो जाता है कि अलग अलग हॉस्पिटलों से हो और आपके हॉस्पिटल से तो नहीं होने चाहिए, वो नेचुरली जब अलग हॉस्पिटल से बात है तो कहीं और से ही किया जाए। तो बोले ठीक है। वही बात हो गई। उन्होंने फिर रिक्वेस्ट किया, मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट को आदेश दिया होगा। उन्होंने फिर मजिस्ट्रेट साहब से रिक्वेस्ट करके कि भी ये डॉक्टर्स हैं तो उन्होंने लिखा कि भाई एक सीपी, डॉक्टर सीपी सिंह थे वहाँ पे, जो इंचार्ज थे राम मनोहर हॉस्पिटल में तो उन्होंने मजिस्ट्रेट साहब के अप्रूवल से एक बोर्ड बनाया जिसमें उन्होंने मेरे को लिख दिया, क्योंकि उस वक्त मैं दिल्ली में सबसे सीनियर था भी मैं ही फंक्शनिंग में तो मेरा नाम डाल दिया उन्होंने। और एक उन्होंने सफदरजंग हॉस्पिटल में अलेक्जेंडर खाखा करके हेड थे उस वक्त, फॉरेंसिक पैथोलॉजिस्ट थे, उनका नाम सफदरजंग हॉस्पिटल से हो गया। और एक उन्होंने सिन्हा थे, ए एन सिन्हा थे consultant at head of department of surgery Safdarjung hospital में, करेक्शन। तो तीन लोग हो गए, अलेक्जेंडर खाखा हो गए सफदरजंग हॉस्पिटल के फॉरेंसिक के हेड, मैं हो गया एम्स का हेड, और ये सर्जन हो गए ए एन सिन्हा। ये भी मैंने उनको बताया था कि कोई सर्जरी का मैटर है तो किसी एक सर्जन को भी आप जो सीनियर सर्जन है उनको डाल दीजिएगा, मतलब वो है भी, अब अच्छा रहता है क्योंकि वो भी अपनी एडवाइस उसमें दे देंगे हमको। तो दो ऑटोप्सी सर्जन हो गए, फॉरेंसिक मेडिसिन के हो गए, और एक जनरल सर्जरी के जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे सफदरजंग हॉस्पिटल के, वो उसके मेंबर बना दिए गए। हम तीनों ने जब पेपर्स को देखा, रादर मैं तो पहले ही समझ गया था कि क्या गलती हुई होगी। एक्चुअली किसी भी जो पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर्स हैं उनको हर सब्जेक्ट का नॉलेज रखना पड़ता है। अगर आप हर फील्ड का नॉलेज नहीं रखेंगे तो आप गलती खा जाएँगे, चीज़ों को मिस इंटरप्रेट कर जाएँगे। ये बहुत कॉमन मिस्टेक है थ्रू आउट वर्ल्ड। इसीलिए हमने एक सिस्टम शुरू किया था कि जहाँ भी हमको किसी चीज़ को इंटरप्रेट करने में दिक्कत होती है, हम तुरंत उसका बोर्ड बना लेते थे। बोर्ड यानी कि आपने उस स्पेशलिटी का भी आदमी को इंक्लूड कर लिए। मान लो कोई न्यूरो पैथोलॉजी की चीज़ है जो आपको समझ में नहीं आ रही है उस वक्त, अब न्यूरोपैथोलॉजी तो एक अपने आप में बहुत बड़ा स्पेशलाइजेशन है, तो किसी भी न्यूरोपैथोलॉजिस्ट को को-ऑप्ट करके अपने ऑटोप्सी का पार्ट बनाने में कोई नुकसान नहीं है। या कोई सर्जिकल ऐसी सिचुएशन है कि जिसका आप स्वयं नहीं निर्णय कर पा रहे, क्योंकि ट्रीटमेंट्स टाइम के साथ में एडवांस होते रहते हैं, हर सब्जेक्ट एडवांस होता है। फॉरेंसिक साइंस में भी नए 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 चीज़ें आती रहती हैं।
तो उन चीज़ों का नॉलेज आप अपने सब्जेक्ट का तो हमेशा रखते ही हैं। फॉरेंसिक मेडिसिन वालों को दूसरे सब्जेक्ट्स का भी पढ़ते रहना पड़ता है और पर्टिकुलर जब कोई ऐसा कॉम्प्लिकेटेड केस आता है तो वही सारी किताबें अवेलेबल होती हैं और वो उसको पढ़ते हैं। और पढ़ने के साथ साथ मेरा हमेशा ऐसा रहा है कि कंसर्न जो एक्सपर्ट है उसको बुला करके, ऑफिशियली बुला करके, we are बिल्कुल परमिटेड टू कॉल, यानी एक्सपर्ट कॉल भेज के कॉल सिस्टम होता है हमारे यहाँ कि आप कंसर्न डिपार्टमेंट को भेजते हो कि भाई ये ठीक है, मेरे को ये दिक्कत है और इस चीज़ के लिए आपका एक्सपर्ट चाहिए, आप नॉमिनेट करिए, मेडिकल सुप्रिटेंडेंट को लिख दीजिए या हेड ऑफ डिपार्टमेंट को लिख दीजिएगा with copy to medical superintendent. तो आप वो करके और बाद में मेडिकल सुप्रिटेंडेंट से ही अप्रूवल लेकर के आप कॉन्स्टिट्यूट, ये प्रोसेस हार्डली पंद्रह बीस मिनट लेगी, घंटा भर लेगी हॉस्पिटल में। आपका आदमी जगह आप फ़ोन पे पहले बात कर लेंगे, अप्रूवल ले लेंगे और कंसर्न जो उस दिन ड्यूटी सर्जन होगा या जैसे भी डिपार्टमेंट की व्यवस्था है उस हिसाब से आदमी आ जाएगा। तो ऐसा हमारे यहाँ तो रूटीन था, हम लोग तो रूटीन में, मैंने एक रूटीन बना दिया था और सबको बड़ी स्ट्रिक्ट रहती थी कि जहाँ कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है आप अपने सीनियर्स को बुलाइए और सीनियर्स अगर उनको प्रॉब्लम आ रही है वो नहीं समझ पा रहे तो कंसर्न, कंसर्न स्पेशलिटी के एक्सपर्ट को आप बुलाइए, आप कॉल भेजिए रेगुलर, वो डिपार्टमेंट कॉल जाएगी, वो नॉमिनेट करेंगे, उसके बाद में अपना बोर्ड बना करके मेडिकल स्टूडेंट से अप्रूवल ले लीजिए। तो ये सारा सिस्टम हमारे यहाँ एक एस्टेब्लिश्ड प्रोसीजर था। अब यहाँ भी यही समस्या थी कि जो जिन डॉक्टरों ने पोस्टमार्टम किया उनको इस प्रोसीजर का पता नहीं था। एक्चुअली उस टाइम 2000 में, आजकल तो इसको नहीं करते हैं, जेल फॉर्म वगैरह कई चीज़ें आ गई, पर उस टाइम ये स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट था लेसरेशन लीवर का कि आप टेट्रागोज पीसेस, पहले प्लास्टिक शीट लगा के टेट्रागोज पीसेस से उसको सपोर्ट देते थे, जिससे कि वहाँ से जो ब्लीडिंग हो रही है या लीवर की डैमेज है वो उस पर रेस्ट कर सके और हील कर सके। तो ये एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर था, लेकिन जो पोस्टमार्टम सर्जन्स वहाँ पे थे उनको ये पता नहीं था, तो इसलिए उन्होंने इसको सोचा कि ये सब कुछ स्पेशल चीज़ है, तो उन्होंने अलग से इसका कॉलम बना करके और बड़ी डिटेल्स दे करके और कर दिया, उसको एनसर्कल करके दस्तखत करके सारा बना कर दिया। अब अटेस्टेड कॉपी जब मांगी गई, कोर्ट ने मांगी और हम लोगों ने भी जो हमको दी गई, अब उसमें हेड ऑफ डिपार्टमेंट जो उनके थे उस वक्त, उन्होंने भी उसको अटेस्ट कर दिया। अब अटेस्ट करने का मतलब ये होता है कि भाई आपने कंटेंट पढ़े हैं सारे, तभी तो आपको अटेस्ट करो कि हाँ ट्रू कॉपी है, फोटो कॉपी है उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट की। तो जब पढ़ करके आप उसको अटेस्ट कर रहे हैं तो एक इनडायरेक्ट आपकी कंसेंट भी उसमें हो जाती है कि हाँ भी मैंने देखा ठीक है ना? वो या तो जहाँ डाउट होता है वो हम लोग लिख देते हैं true copy is that of the original document number so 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 मेरी अब रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म हो गई कि मैं इस ट्रू कॉपी पे साइन कर रहा हूँ, इसको फॉरवर्ड कर रहा हूँ या मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ। ब्लैंकेट पे अक्सर आप ये मान के चलते हैं कि ठीक है, पढ़ी है तो उसी स्पेशलिटी के हैं, सब हैं तो उनकी भी कंसर्न, उनको भी कोई चीज़ एबनॉर्मल नहीं लगी तो वहीं रोक लेते वो। तो खैर नहीं आओ। तो इससे ये एक समस्या खड़ी हो गई। और फिर जो ये बनाया गया बोर्ड तीन लोगों का, हम लोग दो दिन, दो मीटिंग हम लोगों ने की, क्योंकि अब जब केस इतना मेडिकल में हमेशा एक चीज़, हर बात को बड़ा सीरियसली लिया जाता है, क्योंकि हम लोग लाइफ एंड डेथ से रोज़ खेल रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, तो हम किसी मैटर में कोई किसी तरह रिस्क नहीं लेना चाहते। हर चीज़ को फुली जस्टिफाई, अपने आप को भी तसल्ली और दूसरों को भी तसल्ली, और कंफर्म्ड हंड्रेड परसेंट चीज़ें हुए थे तो हम अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं। और डॉक्टर्स को ऐसा ऐसा ही करना चाहिए, क्योंकि यहाँ लाइफ एंड डेथ का सवाल होता है किसी का। तो खैर हम लोगों ने पूरा लिटरेचर देखा और देखा, जबकि वैसे वैसे हमको मालूम था, जैसे फ़ोन ही आया तभी मैं समझ गया कि भाई ये स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है, इसका लिवर लेसरेशन का वो किया होगा, रखा होगा। और फॉरेंसिक एक्सपर्ट ने कभी देखा नहीं, जो कर रहे जिन्होंने ऑटोप्सीज वगैरह की है, जब बाकी उनके डिपार्टमेंट के लोग होंगे, तो they got surprise, they thought कि भी ये इतनी सारी प्लास्टिक शीट और ये इतनी सारे गॉज, पांच टेट्रा गॉज पीसेज एब्डोमेन में क्या कर रही हैं, यानी कि सर्जन भूल गया है या उनकी NEGLIGENCE है। और फिर उसका इंटरप्रिटेशन वैसे ही कोर्ट में था, that's why उन्होंने अपना वो बोर्ड बोर्ड बनाने के लिए लिखा सुप्रिटेंडेंट राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल को। तो खैर फिर दो दिन हमारी मीटिंग हुई और मीटिंग में हमने ये तय किया कि ठीक है ये नहीं है, और उसको पूरा एक्सप्लेन करते हुए, लिटरेचर लगाते हुए, लिटरेचर से सपोर्ट करते हुए, और हमने वो लेटर, हमने अपनी फाइंडिंग्स और ओपिनियन जो है वो मेडिकल सुप्रिटेंडेंट राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल को दे दिया। फिर उन्होंने आगे कोर्ट में जाके पास ऑन किया होगा। तो फिर कोई आ, मुझे अभी आ, उसके बाद में वो एक रूटीन के केस में, जैसे एक्सीडेंट का केस था तो रूटीन में एक्सीडेंट के केस में लिस्टेड हुआ होगा, NEGLIGENCE का इशू यहाँ ख़त्म हो जाता है फिर, क्योंकि सब कर दिया गया, सेटिस्फाइड है, कोर्ट में सब सेटिस्फाइड है कि भाई ये पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट है। हमने जो सर्जरी के एक्चुअल दूसरे लोग थे उनसे भी कंसल्ट कर लिया अपना जो है, तो ऐसे करके उस केस को बाद में हमने किया। तो ये दिखलाते इसलिए मैं ये केस की बात कर रहा हूँ कि भाई इस तरह से अगर एक फॉरेंसिक या ऑटोप्सी सर्जन वो लेटेस्ट डेवलपमेंट से उसको ज्ञान नहीं है दूसरे सब्जेक्ट का जिसके केसेस डील कर रहा है, तो वो भी गलती कर सकता है।
वो गलत ओपिनियन दे सकता है। इसलिए नेसेसरी होता है कि जो पोस्टमार्टम सर्जन जो हो, वो पर्टिकुलर केस के बारे में हमेशा पढ़े, पहले कुछ लिटरेचर को रिव्यू करें। इसलिए हर जहाँ पे पोस्टमार्टम कंडक्ट हो रहा हो, वहाँ पे एक अच्छी लाइब्रेरी सब्जेक्ट की और दूसरे सब्जेक्ट की बेसिक और जो बेसिक सब्जेक्ट भी है एनाटॉमी फिजियोलॉजी, क्योंकि किसी स्टेज पे कहीं भी कोई भी चीज़ फॉरेंसिक में इंपॉर्टेंट हो सकती है। सर्जरी को सर्जन को मालूम है मेरे पास सर्जरी वाला केस आएगा, मेडिसिन को मालूम है मेरे पास मेडिसिन का केस आएगा, पर फॉरेंसिक पैथोलॉजिस्ट को मालूम नहीं है कि कल मेरे पास कौन सा केस आएगा। वो क्रिमिनल केस भी हो सकता है, मेडिकल NEGLIGENCE का भी हो सकता है, ठीक है ना, एक एक्सीडेंट केस भी हो सकता है, पॉइजनिंग का केस भी हो सकता है, ड्रग ओवरडोज का केस भी हो सकता है, ड्रग एडिक्शन का भी हो सकता है। तो वैरायटी ऑफ केसेस जो है वो ऑटोप्सी सर्जन के पास में सब तरह की आती हैं, इसलिए उसको अपनी नॉलेज को अपडेट रखना पड़ता है रिगार्डिंग ऑल the subjects, और कम से कम उसको रेफरेंस तो सबकी अवेलेबल रखनी ही पड़ती है, सो टाइमली देख सके उनको। और जहाँ भी आवश्यकता है कि भाई नहीं, मेरे को, मेरा एक्सपीरियंस या मेरी नॉलेज इस चीज़ पे ओपिनियन देने के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है या इंटरप्रिटेशन करने के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है, किसी को कभी भी हेजिटेट नहीं करना चाहिए फॉरेंसिक पैथोलॉजिस्ट को दूसरे स्पेशलिस्ट को कांटेक्ट करने में या रिक्वेस्ट करने में कि साहब आओ मेरी मदद करो, और उसको ऑफिशियल करने में, क्योंकि अनऑफिशियल चीज़ कोई लॉ में चलती नहीं। तो जो भी आप हेल्प कर रहे हैं उसको ऑफिशियलाइज कर लो, रेगुलराइज कर लें आप उसको थ्रू your medical superintendent और through other competent authorities. So competent authority से उसका अप्रूवल ले लें। और मेरे एक्सपीरियंस में ऐसा है कि कोई फॉरेंसिक वालों को कभी मना नहीं करता, उनको सबको मालूम होता है कि यार इनके पास बड़ी वैरायटीज ऑफ केस आते हैं, हर चीज़ के तो एक्सपर्ट ये हो नहीं सकते, है ना। तो इसलिए उनको मदद की ज़रूरत होती है। तो वो भी कोई आज तक मेरे को कभी प्रॉब्लम नहीं आई किसी भी स्पेशलिस्ट से या कहीं से भी, लोग रादर खुश होते हैं कि ठीक है हमारा ओपिनियन जानना चाह रहे हैं। तो उसमें बिल्कुल हेजिटेट नहीं करना चाहिए। और बोर्ड बनाने में जब हमने बोर्ड बनाना शुरू किया तब तक बोर्ड का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था 71 तक। 71 में बार के बाद में बोर्ड बनाते कहाँ से, एक्सपर्ट्स अवेलेबल नहीं थे। लेकिन एक नेचुरल वे में इस बोर्ड की प्रोसेस का दिल्ली में डेवलपमेंट हुआ। डॉक्टर भरत सिंह थे, हम थे और प्रोफेसर विष्णु कुमार थे इसमें मौलाना आज़ाद में। तो डॉक्टर प्रोफेसर जगदीश चंद्रा हमारे यहाँ थे, उनके साथ में मैं था, हमेशा मेरे को साथ ही रखते थे वो। तो ये सिस्टम धीरे धीरे एकदम टेस्ट टाइम टेस्टेड वे में डेवलप हुआ, जो बाद में पूरे इंडिया में उसको फॉलो किया गया।
और उस पर बस ये बड़ा एस्टेब्लिश सिस्टम है। तो इसलिए उसको फॉलो करने में या उसको अपनाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अदरवाइज़ ऐसी गलती में मान लीजिए डॉक्टर के ऊपर केस, उन डॉक्टर्स के ऊपर जिन्होंने ऑपरेट किया था, केस लग जाता NEGLIGENCE का। ये तो बाय the state.